आप सबों का स्वागत है आपका प्यारा channel A to Z study point पर। आज हम मैट्रिक बोर्ड परीक्षा कक्षा टेंथ सामाजिक विज्ञान आनुवांशिकता एवं जैव विकास से क्वेश्चन लेके आए हैं, तो वीडियो को अंत तक बने रहें और देखें, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, जैव विकास क्या है, लेमार्क का लेमार्कवाद का वर्णन करें। तो लिखेंगे, पृथ्वी पर वर्तमान जटिल प्राणियों का विकास प्रारंभ में पाए जाने वाले सरल प्राणियों से परिस्थिति और वातावरण के अनुसार होने वाले परिवर्तनों के कारण हुआ है। यानी वातावरण में जो परिस्थिति का आदान प्रदान हुआ है उसी के कारण प्राणियों का विकास प्रारंभ हुआ है, जिसमें सजीव जगत में होने वाले इस परिवर्तन को जैव विकास कहते हैं। तो यहाँ पहला है जैव विकास किसे कहते हैं या क्या है, तो यहाँ तक आपको लिखना अनिवार्य है। अब यहाँ कहा रहा है यदि ऐसा क्वेश्चन आपके पास देखा जाए तो यहाँ पर इतना ही आंसर लिखेंगे और बाकी को नहीं लिखना। अगर यहाँ कहे कि लमार्कवाद का वर्णन करें, लेमार्कवाद का वर्णन करें, ऐसा भी क्वेश्चन रहता है, तो आपको यहाँ से पूर्ण जानकारी के साथ पूरा लिखना है कि फ्रांसीसी क्रांति वैज्ञानिक लमार्क ने कब किया था, 1819 में जैव विकास के अपने विचार को अपनी पुस्तक फिलोसफिक जूलॉजिकल में यही लमार्कवाद उपार्जित लक्षणों का वंशा वंशागति सिद्धांत है जो कि लमार्क के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। इस तरह से आपको लिखना है और अधिक लंबा नहीं लिखना है, छोटा सा लिखेंगे और मुख्य पॉइंट को लेते हुए आपको लिखना है। इस क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाएगा कि आनुवांशिकता की परिभाषा दें, जीव विज्ञान की इस शाखा को मेंडल का योगदान क्या है। तो आपको लिखना है आनुवांशिकता जीवन जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत आनुवांशिकता और विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। यानी आनुवांशिकता जीव की वह शाखा होती है जिसमें विभिन्न प्रकार के विज्ञान को हम अध्ययन करते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि मेंडल के आनुवांशिक आनुवांशिकता का जनक माना है, यानी मेंडल को आनुवांशिक का जनक माना है। उन्होंने मटर के पौधों पर संकरण संबंधी तरह तरह के प्रयोग किए थे और उन्होंने तीन नियमों का प्रतिपादित किया था, उसको मान्यता दिया था, जिसका नियम है प्रभाविता का नियम, जिसको कहते हैं लॉ ऑफ डोमिनेंस, और पृथक्करण का नियम। तो इस तरह से देखेंगे दो नियम आपका है और तीसरा नियम क्या कह रहा है, स्वतंत्र अव्यूहन का नियम। तो ये तीनों नियम को अपने याद रखें और इसमें अच्छी तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए आपसे कि आनुवांशिक विभिन्नता के स्रोत का वर्णन करें तो आपको इस तरह से आपको पूर्ण रूप से लिखना होगा। वीडियो को रोककर आप इसे लिखने का प्रयास करेंगे। अगर आपसे यहाँ कहा जाए कि डार्विन के प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का व्याख्या करें तो ये जो देख रहे हैं आपको इस तरह से आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन है जो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि मेंडल का प्रथम नियम क्या है या प्रथम नियम को पृथक्करण का भी नियम कहते हैं, तो लिखेंगे मेंडल ने एक संस्करण में एक केवल एक जोड़े विपरीत गुणों की वंशागति का अध्ययन कर यह निष्कर्ष निकाला है कि अप्रभावी गुण में ना तो कोई बदलाव आता है और ना ही ऐसा गुण लुप्त होता है। तो संकर नस्ल की पीढ़ी में दोनों विपरीत के साथ साथ होते हैं, परंतु अगली पीढ़ी में पृथक अर्थात अलग अलग हो जाते हैं। यह निष्कर्ष में मेंडल का प्रथम नियम, जिसे पृथक्करण का भी नियम कहा जाता है। फिगर के माध्यम से देख सकते हैं, इस तरह पृथक्करण का नियम को इसमें बताया गया है, जो कि आपके साथ दिखाई दे रहा है। अब क्वेश्चन यहाँ एक ये पूछा जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मानव में लिंग निर्धारण अनुवांशिक आधार पर होता है, चित्र द्वारा समझाइए। तो आपको यहाँ क्या करना है, आपको चित्र को बनाना होगा। तो क्या बनाएंगे, पहले पढ़ लीजिए इसको। पहले लिखना मानव में लिंग निर्धारण अनुवांशिक आधार पर होता है, तो इसके बारे में आपको डिफिनेशन करना है। तो मानव के सभी गुणसूत्र पूर्ण रूपेण युग्म नहीं होते हैं। मानव में अधिकतर गुणसूत्र माता और पिता के गुणसूत्रों के प्रतिरूप होते हैं और इनकी संख्या 22 जोड़े होते हैं, परंतु एक युग्म जिसे लिंग सूत्र कहते हैं वह पूर्ण जोड़े में नहीं होते हैं। स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है तथा उसको एक्स से निरूपित किया करता है, जो आपके पास दिखाई दे रहा है। लेकिन पुरुष में यह जोड़ा परिपूर्ण जोड़ा नहीं होता है, जिसमें एक गुणसूत्र समान आकार का एक्स होता है तथा दूसरा गुणसूत्र छोटा होता है, जिसे गुणसूत्र कहते हैं। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। ये भी आपको जानना चाहिए कि स्त्रियों में आप एक्स एक्स ग्रुप क्रोमोसोम रहते हैं, गुणसूत्र रहते हैं, जबकि पुरुषों में एक्स और आर रहते हैं, जिसको एक्स वाई के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो इसमें सामान्यतः जानते हैं कि आधे बच्चे लड़के एवं आधे लड़की हो सकती है। सभी को चाहे कि वह लड़का हो अथवा लड़की, तो अपने माता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त करते हैं, जिससे बच्चों का लिंग निर्धारण होता है और इस बात पर निर्भर करता है कि उन्हें अपने पिता से किस प्रकार का गुणसूत्र प्राप्त हुआ है। जिसे अपने माता से एक्स गुणसूत्र वंशानुगत होती है, जिसे लड़की एवं जिसे पिता से वाई गुणसूत्र वंशानुगत होता है, तो वह आपका लड़का होता है। तो उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ये देख रहे हैं इस तरह से नर और मादा का युग्मज को जायगोट को बनाता है। आप देख रहे हैं ये आपका क्या है, ये ये नर है और ये आपका मादा है। मादा में क्या होता है, एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं, जबकि पुरुष में एक्स और वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं। यदि आपके पुरुष से एक्स गुणसूत्र आते हैं और स्त्री से यदि एक्स गुणसूत्र आते हैं तो दोनों मिलकर क्या है, लड़की का निर्माण करता है। इस बात को आप जान रहे हैं। और यदि यहाँ से देखा जाए कि यदि आपके नर से आपका वाई गुणसूत्र आता है और स्त्री से यदि एक्स गुणसूत्र आता है तो दोनों के मिलने से एक्स वाई होता है, यानी इसमें कहा जाता है कि उसका चिल्ड्रन जो भी जन्म लेता है वो लड़का जन्म लेता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। एक क्वेश्चन बच्चों, ये भी क्वेश्चन को पूछा जाएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है। तो आपको समझना चाहिए कि मानव के सभी गुणसूत्र पूर्ण रूपेण युग्म नहीं होते हैं। मानव में अधिकतर गुणसूत्र माता और पिता के गुणसूत्र के प्रतिरूप होते हैं।
इसकी संख्या 22 जोड़ी होते हैं, परंतु एक युग्म जिसे लिंग सूत्र कहते हैं वह पूर्ण रूप से जोड़े में नहीं होते हैं। स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है तथा दोनों एक्स एक्स कहलाते हैं, लेकिन पुरुष नर में यह जोड़ा पूर्ण परिपूर्ण जोड़ा नहीं होता है, जिसमें एक गुणसूत्र समान आकार का होता है और वह एक्स होता है तथा दूसरा गुणसूत्र छोटा होता है जिसे हम वाई के नाम से जानते हैं, जिसे वाई गुणसूत्र कहते हैं। और स्त्रियों में एक्स एक्स होते हैं और पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। आपके एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पुरुषों में कौन सा गुणसूत्र पाया जाता है, तो आपको याद रखना चाहिए पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं, जबकि स्त्रियों में एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसको आप याद रखिएगा। आइए हम फोटो के माध्यम से, चित्र के माध्यम से इसको अच्छी तरह से देखते हैं। ये देख रहे हैं आपके पास स्त्री और पुरुष दोनों का आपका चित्र आपको इंडिकेट दिखाया जा रहा है। तो ये आपके हैं, ये मादा है और ये आपका देख रहे हैं ये नर है। यहाँ देख रहे हैं आपका एक्स एक्स गुणसूत्र होता है और यहाँ पर एक्स वाई गुणसूत्र होता है। तो उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। जब ये देख रहे हैं एक्स और वाई से संभोग करता है तो यहाँ क्या होता है, यहाँ देखें एक्स और वाई का निरूपण करता है और ये आपका एक्स एक्स जायगोट को बनाता है। इस तरह से आप देखें, इस तरह से फिगर्स के माध्यम से आपको समझा दिए। उम्मीद है आपको कहीं समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। और इस तरह से एक्स वाई का जो निरूपण होता है वो आपका नर यानी लड़का जन्म लेता है और एक्स वाई से गुणसूत्र से जो बनता है वो आपका लड़की जन्म लेता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। अंत में आपको ये लिखना चाहिए कि इसमें सामान्यतः आधे क्या होते हैं, आधे बच्चे लड़के एवं आधे लड़की हो सकती हैं। सभी चाहे वह लड़का हो अथवा लड़की हो, अपनी माता से एक्स गुणसूत्र प्राप्त करते हैं। अतः बच्चों का लिंग निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि अपने पिता से किस प्रकार का गुणसूत्र प्राप्त हुआ है, जिससे वह पिता से एक्स गुणसूत्र वंशानुगत हुआ है, और वह लड़की वह जिसे माँ पिता से वाई गुणसूत्र वंशानुगत होता है और वह लड़का होता है। उम्मीद है आज का क्लास आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। अगर इस तरह से और इम्पोर्टेंट टॉपिक चाहिए तो कमेंट अवश्य करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.